तो आपने poshan tracker App में लाभार्थियों का आधार Verify करने के लिए, वो वेरीफाइड वाला ग्रीन टिक पाने के लिए जो भी करना था खुद से कर दिया, जो भी काम करना था, जितने भी वीडियो देखना था आपने देख लिए, लेकिन फिर भी इतने दिनों तक वेट करने के बाद, मेहनत करने के बाद, सारा चीज फीड करने के बाद भी जो है कई सारे लाभार्थियों का कई सारे आंगनबाड़ी केंद्रों पर जो है आधार का वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है और वहां पर ग्रीन टिक नहीं लगा है। तो इस वीडियो में हम इसी चीज पर, इसी मुद्दे पर बात करेंगे कि आखिर जब आपने सभी काम poshan tracker App में कर लिया है तो फिर ग्रीन वेरिफिकेशन वहां पर हो क्यों नहीं रहा है, क्या कारण है? क्योंकि इसके चलते पूरे भारत के साथ साथ बिहार की भी आंगनबाड़ी वर्कर्स कई दिनों से लगातार परेशान है। वो रोज रोज poshan tracker App खोल करके कुछ न कुछ काम करते रहती है कि कैसे भी ये वेरिफिकेशन हो जाए, विभाग से जो है टेंशन कम हो जाए, लेकिन ये नहीं हो पा रहा है। तो चलिए इसके बारे में आगे बात करते हैं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अतुल, आप देख रहे हैं Atul thought YouTube channel. Anganwadi से रिलेटेड, poshan tracker App से रिलेटेड, मानदेय से रिलेटेड और आंगनबाड़ी संबंधित यूजफुल खबरें के लिए प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करने के बाद शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो poshan tracker App में लाभार्थियों का वेरीफाइड नहीं होना, ग्रीन टिक नहीं लगने का दो तीन कारण है जो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहला सबसे बड़ा कारण कि आप जो भी डिटेल लाभार्थियों का अपने poshan tracker App में एंटर कर रहे हैं तो वहां पर उनका डिटेल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए, आधार से मैच होना चाहिए। मान लीजिए बच्चे का नाम कुछ भी है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप माता के आधार से Verify कर रहे हैं तो माता के आधार में जो भी स्पेलिंग है, जी हाँ स्पेलिंग भी यहाँ पर अगर एक स्पेलिंग भी आप गलत कर देते हैं तो वहां पर जो है वो Verify नहीं होगा। जैसे कि मान लीजिए सीता देवी, बहुत सारे लोग एस I T A लिखते हैं सीता, लेकिन कई सारे लोग जो है महिलाएं जो S double E T A उनका आधार में लिखा हुआ है, तो एक स्पेलिंग के चलते वो Verify नहीं होगा। स्पेलिंग तो दूर की बात है, अगर आपने नाम लिखते समय मान लीजिए कि आपने स्पेस एक बार देना था, आपने दो बार स्पेस दे दिया, बड़ा स्पेस दे दिया, तो भी Verify नहीं होगा। और डेट ऑफ बर्थ वो बहुत जरूरी है, ये जो आधार में एक्चुअल डेट ऑफ बर्थ है वही आपको माता या पिता जिसके भी नाम से आप Verify कर रहे हैं उनका एकदम एक्चुअल डालना है, स्पेलिंग और स्पेस बिल्कुल सही रखना है। और साथ में वहां पर जो है अगर आप मान लीजिए कि माता के आधार नंबर से Verify नहीं करना चाहते हैं या फिर उसकी बच्चे के माँ का आधार नंबर नहीं है, तो जब आप पिता का आधार नंबर या गार्जियन का आधार नंबर सेलेक्ट करेंगे तो वहां पर आधार नंबर बिल्कुल सही और स्पेलिंग नाम सही भरने के बाद, जन्म तिथि सही भरने के बाद नीचे जब आएंगे पिता वाले ऑप्शन में तो वहां पर पूछेगा कि अभिभावक मेल है या फीमेल है। अगर आप ये भरने में गलती कर देते हैं, मान लीजिए कि आप पिता के आधार से Verify कर रहे हैं और आपने जो है नीचे आने के बाद बताया कि अभिभावक फीमेल है, तो वहां पर मैच नहीं करेगा। भले ही आपको आधार वेरिफिकेशन वाले ऑप्शन में वो आधार Verify करने के लिए बार बार बोलेगा कि आधार वेरिफिकेशन प्रोसेस में हो चुका है, कुछ देर वेट कीजिए, लेकिन वो ग्रीन कभी नहीं होगा। तो ये सबसे बड़ी गलती है, डिटेल्स को बिल्कुल pin point hundred percent accurate आपको फिल करना है।
अब बात आती है दूसरी सबसे बड़ी चीज की, ये भी एक कारण है जिसके चलते जो है लाभार्थियों का आधार वेरिफिकेशन नहीं हो पा रहा है। देखिए, कई सारे लोग काफी ज्यादा होशियार होते हैं। मान लीजिए कि आपके पोषक क्षेत्र में कोई लाभार्थी नया आया हुआ है और वो पिछले कुछ महीनों से या एक साल से आपके आंगनबाड़ी केंद्र पर रजिस्टर्ड और पोषाहार ले रहा था, लेकिन वही लाभार्थी जो है बहुत साल से अपने गांव में रह रहा था और गांव के आंगनबाड़ी केंद्र से भी वो पोषाहार ले रहा है। तो हो क्या रहा है कि मान लीजिए कि दोनों जगह से जब आधार मांगा गया तो लाभार्थी ने दोनों जगह आधार दे दिया, डिटेल दे दिया, लेकिन मान लीजिए कि आपसे पहले उस गांव की आंगनबाड़ी सेविका के द्वारा उस नंबर पर आधार वेरिफिकेशन कर दिया गया, डिटेल रजिस्टर कर दिया गया, तो अगर आप उस डिटेल पर फिर से रजिस्टर करेंगे तो किसी भी कीमत पर नहीं होगा, इसलिए अनवेरीफाइड दिखा रहा है। तो दूसरा सबसे बड़ा कारण ये है, पहला कारण है डिटेल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट और दूसरा कारण है कि लाभार्थी दो जगह जब रजिस्टर्ड करेंगे तो वहां पर वेरीफाई नहीं होगा। तो फाइनली वीडियो के कंक्लूजन की ओर आते हैं। कहने का मतलब है कि जब आपका काम नहीं हो पा रहा है तो क्या आपको ऑफिस में जाकर के मोबाइल दिखाने की जरूरत है या फिर किसी का हेल्प लेने की जरूरत है? ऐसा करने की आपको जरूरत नहीं है। जी हाँ, अगर आपने डिटेल बिल्कुल अच्छे तरीके से भरा है, लाभार्थी अगर आपको मालूम है कि वो दो जगह रजिस्टर्ड नहीं है फिर भी वेरीफाई नहीं हो रहा है, तो सबसे बड़ी बात poshan tracker App में एक नोटिफिकेशन का सेक्शन ये होना चाहिए जिसमें ये बताए कि आखिर लाभार्थी में दिक्कत क्या है। देखिए, सबसे ज्यादा परेशानी ये आ रही है कि सेविकाओं बहनों को ये मालूम नहीं चल पा रहा है कि जब उसने सारी चीजें डाल दी हैं तो वेरीफाई क्यों नहीं हो रहा है। Verify क्यों नहीं हो रहा है, इसका एक पिन पॉइंट आंसर जो नोटिफिकेशन में आना चाहिए कि लाभार्थी के माता का नाम मैच नहीं कर रहा है या फिर आधार नंबर गलत है या फिर आपने जो डेट ऑफ बर्थ डाला वो गलत है। ये चीजें जरूर जरूर नोटिफिकेशन में अगर आएंगी तो सेविकाएं समझ पाएंगे कि दिक्कत क्या है, वो तुरंत वेरीफाई हो जाएगा। तो आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं है। आपसे जो होना था आपने जो काम किया तो उसके बाद भी अगर नहीं हो पा रहा है तो आपके ऊपर कोई भी कार्रवाई और कोई भी नोटिफिकेशन नहीं निकलेगा, क्योंकि आप अपने poshan tracker App में जो भी डेटा फीड किया हुआ है वो तो कम से कम दिखा रहा है कि यहाँ आपने आधार नंबर मोबाइल नंबर जोड़ के रखा हुआ है। भले ही Verify नहीं हो रहा हो तो कोई भी टीम या कोई भी जांच पड़ताल होती है तो आप दिखा सकते हैं कि सारा डिटेल भरा हुआ है लेकिन वह Verify नहीं हो रहा है तो हम क्या करें। इसके लिए आपको किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, किसी के हेल्प लेने की जरूरत नहीं है। तो देखिए, केवल आप ही नहीं, बिहार ही नहीं, पूरे भारत में बहुत सारे आंगनबाड़ी केंद्र, लगभग साठ सेवेंटी परसेंट आंगनबाड़ी केंद्र ऐसे हैं जहां पर जो लाभार्थी poshan tracker App में रजिस्टर्ड है उनका पूरा का पूरा वेरिफिकेशन ग्रीन टिक नहीं हो पाया है। कमेंट करके आप लोग नीचे जरूर बताइएगा कि क्या आपके केंद्र पर जितने भी बच्चे लाभार्थी थे उनका verification, Aadhaar verification green tick हुआ है कि नहीं हुआ है, क्योंकि सेवेंटी एटी परसेंट पूरे भारत की मैं बात कर रहा हूँ, सभी का हंड्रेड परसेंट किसी भी कीमत पर नहीं हुआ है। कुछ कुछ केंद्र है जो बिल्कुल अच्छा डिटेल पूरा सही से अपडेट करके रखे हो तो उनका हो गया है। तो बाकी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपके जैसे हजारों लाखों आंगनबाड़ी केंद्र है जिनका पूरा लाभार्थी का वेरिफिकेशन नहीं हुआ है। तो फाइनली इस वीडियो को बनाने का मकसद यह था कि कई सारे लोगों को कमेंट आ रहा था कि मेरा नहीं हो रहा है, मेरा नहीं हो रहा, क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपने जितना कर दिया था वो काफी है।
तो फाइनली उम्मीद है कुछ ना कुछ आपको जानकारी जानने सुनने को मिली होगी, अपडेट मिली होगी। वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आती है वीडियो को लाइक कीजिएगा और हाँ, इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि सबको अपडेट मिल पाए, जानकारी मिल पाए। तो अभी के लिए इतना ही, मिलता है फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।